हेदर अली की शायरी युवाओं को देश भक्ती के लिए प्रेरित करती है शायर हेदर अली द्वारा लिखित रुबाईया नामक पुस्तक का विमोचेन पूर्वमंत्री अजय सूध एवं अर्विन वरिस्ट सदस्य इंडो जर्मन टूल रूम सुक्षम लगू और मध्यम उद्धम मंत्राले द्वारा सयूक्त रूप से किया गया अर्विन वरिस्ट ने कहा कि हेदर अली शायर के साथ साथ एक समास सेवी भी है जिन्होंने 45 बार रखतान किया है वह एक लोग पर ये शायर है उनकी शायरी युवाओं को देश भक्ति के लिए प्रेडित करती है शिव पूरी से यूसुफ खान की रिपोर्ट ले के सब सब शायरी ये करते हैं आज हमारे छोटे भाई हैदर अली जो एक बड़े समास सेवी है और 45 बार रक्तदान भी कर चुके हैं आज उनकी एक कुस्तक का विमोचन था रुवाईयां ये हमेशा से युवाओं को प्रेडित करने वाले सायरी लिखते हैं देस भक्ति की सायरी लिखते हैं इनका एक उद्धेष है कि इनकी सायरीयों से प्रेरित होकर यहां का युवाओं देस भक्ति की जोड़े समाज के लिए अच्छा काम करे आज हम उनके उजल वबिस की काम न करते हैं हैदर अली को बदाई देते हैं कि वो समाज के कारों में इसी तरह से निरंतर लगे रहे हैं मैं नाम हैदरली है मैं एक्टर शायर और समाज से भी कों सी किताब आपने लिखी है इसका क्या उद्धिश है ये मेरी रुबाईयों के किताब का भी मोचन हुआ है अर्विन वची जी दुआरा मैं हर साल युबाईयों की शायरी और रुबाईयों के किताबे लिखता हूँ इसमें मेरे मजभ की शायरी भी होती है इसे नमाज के हुआले से कि नमाज से दुनिया में इज़न नसीब होती है नमाज से रिस्क में बरकर नसीब होती है नमाज से रब की मुहबब नसीब होती है जमी पे आके फलक से ये काम करते हैं जमी पे आके फलक से ये काम करते हैं नमाजियों को फरिष्टे सलाम करते है और देश बक्ति शारी भी लोगों को बसन आती है जो लोग मुल्क की मिट्टी के वफदान नहीं है वो लोग किसी रहम के हगदार नहीं है जो लोग मुल्क की मिट्टी के वफदार नहीं है वो लोग किसी रहम के हगदार नहीं है भारत पे फिदा होने का अर्मान है दिल में हम लोग अज़ादार हैं गदार नहीं है बिलब बिना मुलें!